इस वीडियो की एक एक बात को वो लोग लास तक सुनना जिन्हें पढ़ा हुआ आसानी से या फिर जल्दी याद नहीं होता सभी लोगों की याद करने की शक्ति एक जैसी होती है यानि कि सभी के पास दिमाग एक जैसा है लेकिन दिमाग को इस्तमाल करने के तोर तरीके सभी के अलग अलग है यूट्यूब पर भी हजारों वीडियो हैं जिन में बताया गया कि दिमाग को तेज कैसे करें कंप्यूटर जितना माइंड कैसे करें दिमाग तेज करने के लिए क्या खाएं क्या करें क्या ना करें और आपने भाई वो वीडियो देखी भी होंगी अब मुझे ये बताओ कि आप इस वीडियो को क्यो देख रहे हो इसका साफ सिदा मतलब ये है कि आपको उन वीडियो को देखने से अच्छे रिजल्ट नहीं मिला देखो भाई इस वीडियो को देखने से भी आपको अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेगा अगर आप इन बताए गए नियमों को अच्छे से फोलो नहीं करोगे काम पर लग जाए तो समझो वो काम तो हो करी रहेगा लेकिन अब आप में इस कुछ लोग यह बोलेंगे कि भाई यह बता कि हम फोकस कैसे रहें तो भाई सुनो कुछ पांस टिप्स देना चाहूंगा मेडिटेशन करो सोने का नियम पता करो आलस दूर करो और ब्रहमूरत के समय उठो इन चार टिप्स से आप अपना कंसंट्रेशन लेवल यानि की एकागरता शक्ती बढ़ा सकते हो ठीक है और अगर आपको यह चक करना है कि अभी आपकी एकागरता सकती कंसंट्रेशन लेवल कितना है तो भाई आलती पालती मार कर किसी खाली जेकपर जाकर बैठ जाओ ब्रहमूरत के समय सुबह सुबह ठीक है इस समय अराम से बैठ कर किसी भी एक चीज़ पर ध्यान लगाओ आप जितनी देर जरूरी है अनुशाशन अगराप अनुशाशन में रहते हो तो आपका दिमाग आपका गुलाम बन जाएगा यानि की आप जैसा चाहो दिमाग का उस तरीके से इस्तमाल कर सकते हो ठीक है उसके लिए सबसे जरूरी है ब्रहमचर्य यानि की नौफएप का पालन करना ये सबसे बेस्ट है ये तो हो गई कॉमन बात है जिससे आपका दिमाग बढ़ सकता है दिमाग के अंदर अच्छी पावर आ सकती है जो सभी यूट्यूबर्स बताते हैं सभी यूट्यूब की वीडियो का निचोड है ये वाला पार्ट जो आपने भी देखा अब बात कर लेते हैं उन टीन टिप्स के बारे में जिने फोलो करने से आपको एक बार में पढ़कर ही सब कुछ याद हो जाएगा तो भाई सबसे पहला पॉइंट है इंट्रेस्ट अब आप जब भी कोई मूवी देखने जाते ह तो भाई सबसे पहली बात तो आप पूरे इंट्रेस्ट के साथ देखने जाते हो और फिर आपका दिमाग एक बार में उस पूरी मूवी को पढ़ लेता है देख लेता है समझ लेता है और भाई इतना ज्यादा अच्छे तरीके से वह समझ लेता है उस मूवी को क्योंकि आ आपसे अगर दो हफते बाद भी उस मूवी की स्टोरी के बारे में पूछा जाए तो आप बे जिजक बता दोगे किसी भी मूवी की स्टोरी अगर आपने वह इंटरेस्ट सब देखी है तो भाई यही चीज आपको बिलकुर अपनी स्टडी के साथ फोलो करनी है आप कुछ भ हमेबाद ध्यान भटक जाता है और हम अच्छे से नहीं पढ़ पाते और हमें कुछ भी चीज अच्छे से याद नहीं होती तो भाई इसके लिए जो मैंने भी आपको डेर दो मिंट पहले बाते बताई थी फोकस रहने के लिए उनको जाकर एक बार और देखो और उनको प्रेसर के साथ पढ़ रहे हो प्रेसर से पढ़ रहे हो किसी का दवाब है आपको पर ऐसा मने आप अपने मन से पढ़ो दिल से लगन से पढ़ो ठीक है और किसी भी टॉपिक का कोई टॉपिक अगर आपको समझ में ना आए तो उसकी स्टोरी बना लो यानि कि उसको किसना क किसी से relate करके देखो अगर आप ऐसा करते हो तो आपको कोई भी चीज जल्दी आद हो जाएगी चाहे आप इसे बढ़ाई के साथ ले लो या फिर कोई अच्छी चीज सीखने के बहाने से ले लो बस आपको उसको किसे किसे relate करना है और आपको वो अच्छे समझ में आ जाएग अगला पॉइंट है टेंसन फ्री देखो कभी भी एक्जाम के लिए मत पढ़ो प्रैसर से मत पढ़ो डंडे से मत पढ़ो जो भी पढ़ना है सीखने के लिए पढ़ो आपने कभी न कभी ये महसूस किया होगा कि अगर आप कोई भी काम हडबडी में या फिर जल्दी बाज अगर सरीर स्वस्त रहेगा तो दिमाग दो गुना जादा स्वस्त रहेगा तो इसलिए अपने सरीर को फिट रखो अगर आपके सरीर पर वजन ज्यादा है वजन कम है या फिर ताकत नहीं है कोई भी चीज क्वेरी हो फिटनेस लेटेड इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और सबसे पहले बता रहाँ कोई भी student इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेगा अगर आपको उसको fitness related कौई काम नहीं है तो हाँ अगर fitness related काम है तो चैनल को सब्सक्राइब कर जा सकते हो ऐसी और सारी वीडियो बहुत सारी मिलती रहेंगी तो जब तक लिए जय हिंद जय भारत